हेलो, वेलकम स्टुटेंट, तडेए, वे रगल को रीड नेक्स चेप्टर रॉम हिस्ट्री, हिस्ट्री का यह फॉथ चैप्टर है विटे, तो चैप्टर का नम है सांस्कृतिक विकास, विचारत, विश्वास बेकतला सांस्कृतिक विकास का मतलब यहाँ हमारी संस्कृति से लगाएं हमारी धार्मिक क्रिया किलाप से लगाएं हमारे संस्कारों से लगाएं इस चैप्टर में हमें पढ़ने के लिए मिलेगा बोध धर्म के बारे में जैन धर्म के बारे में और हिंदू धर्म के बारे में हमारे समाज में बोध धर्म कैसे खैला किसने खैला है जैन धर्म का परचाग परसार कैसे हुआ और हिंदू जो आप सब हिंदू धर्म से सम्दित है तो आपका हिंदु ध्रम कैसे स्टार्ट हुआ या कैसे भिला इन सब्सक्राइब के बारे में उस्टड़े गरें तो सबसे पहले हमारे पास आता है, बोध ध्रॉम बोध ध्रम की चर्चा गर रहा है बोध ध्रम का अज़िस मस्तापक था वहमत्मा भॉत था महत्मा बुद्ध बहुत बड़ा पर्चारक या बोध ध्रम का संसापक के साथ साथ पर्चारक भी हुआ है महत्मा बुद्ध का बस्पन का नाम सिदार्थ था काफिबार कामपट स्नमिन के बारे में पूछा जाता है आप लोग इसको याद रखेगा इसका जनन लुम्बिनी में हुआ है इसमें ज्यान प्राक्ति गया जो कि बेहार में पड़ता है वहां ज्यान की प्राक्ति हुए सबसे पहला उपदेश पर्थब उपदेश सारनाथ जहां सोक स्थम्ब लगा हुआ है वो सारनाथ की जगे हैं वहां पर इसने सबसे पहले उपदेश दिया था आपने ज्यान की अपदेश दिया था इसने मुक्ति का मार्थ अश्क मारथ बदाए इसके जितने भी गरंथ हैं वो सारे पाली बासा में लिखे हुए जातक कथाई जो बो द्रब के बारे में बताती है वो भी पाली बासा में लिखे हुए है इसको तीन पिटक में इसने वर्ण के हैं तिरी पिटक आभी दम पिटक और तीसरा है सुख पिटक जिसके अंदर वो द्रब की चर्चा की ज़ती है ओके इसके बाद आगे आता है वो द्रब को परचार पासार कौन करते हैं बहुत द्रब का परचार बहुत द्रब का परचार करने वालों तो बिक्षु या बिक्षु ही बोला जाता है पहले इसमें क्यों बिक्षु हुआ करता है बिक्षु या परचार करते हुए महिला को इसके अंदर सामिल नहीं किया रहता उसकी उपमाता महात्मा बुद्ध की उपमाता के आग्रय पर सरस्थे पहले परचापती गोत्मी जो उसकी उपमाता थी इसकी महात्मा बुद्ध की परचापती गोत्मी गोत्मी बिक्षु नहीं का दर्जा दिया गया था सबसे पहले महिला के रुप में उसको सामिल किया गया वो द्रम हमारे भारत में भी फैला बट दूसरे देसों में भी सिरलंका मेनमार वियतनाम इन देसों में भी बो द्रम का परचार पसर काफी के लिए दूसरे देसों के लोग भी बोध ध्रम को अपनाई हुए हैं इसका अपनाने का एक और एक कारण सरफ यही है कि सबसे पहले राजाओं ने इसको आस्री देना शुरू कर दिया था राजाओं ने अपना ध्रम परिवर्तन करके बोध ध्रम अपना लिया था उसी का अनुक्रन करते हुए दूसरी लोगों ने भी बोध ध्रम का अनुस्रम करना शुरू करते है बिक्सूर बिक्षुनी इसका परचार परसाद करने के लिए विद्यसों में जाते है जो राजा असोक हुआ है चक्रवर्ती असोक जो महान राजा हुआ है जिसने सारनात के असोक स्थम को बनवाया है और सारनात के असोक स्थम से तीन सेरों के मूरती जो हमारे कागस में नौट पे छपती है वो असोक स्थम से ली गई है वो उसी असोक ने बनाई है जिस राजा ने बोध द्रम अपनाया ये वो ही राजा आसोक है जिसने कलें युद को छोड़ दिया था उस राजा आसोक की पुत्र और पुत्री, पुत्र महंदर और पुत्री संग नित्रा सिरलंका में बोध ध्रम का परचार परसार करने के लिए गए था परंतु थोड़ी सी इसमें लैक्सिस भी रहे है, क्योंकि बिक्षुनियों के इंडरी करने के बाद, लोगों में जो बिक्षु और बिक्षुने साथ काम करते थे, उनमें कुछ लक्जरी लाइफ जीने के लिए, जीवन का आनंद लेने के लिए इस प्रकार के विचारण के परिवर्तित होने लगे थे ये अहिंसा के पुजारियू है किसी कभी हिंसा जीव जन्तों की किसी परकार की हिंसा उनको सहर नहीं होती थे मात्मा बुद्ध की मर्त्व के बाद वो द्रंग दो बागों में बढ़ गया है हिन्यान और महाया हिन्यान और दूसरा महायान हिन्यान महात्मा भुद्ध की विचारदारा कानुकरण करने वाला था और महायान जो इसकी साथा थी उसने बहुत द्रंग की मूर्ती बहुत महात्मा भुद्ध की मूर्ती बना कर उसको पूजा जाता था यह महायान संपरदाय के लोग थे यहने कि बोध द्रम दो भागों में बटने के बाद यह मात्मा बुद्ध को बगवान की मूर्ती की तरह से जैसे हम बगवान को पूचते हैं ठीक वैसे उसकी मूर्ती उसकी सेव दे करके उसकी पुजा की जाने लगी और हिंग्यान जिन्ता की गुपाई हैं उन दोनों में ही मात्मा बुद्ध के बारे में ही चर्चा होते हैं साट्री का स्कूप जो बोपाल की नज़री काया यानि कि अंपी में है बोपाल की बेगम सुल्ताना जहां ने सुल्ताना जहान ने इसका सालेक्षन क्या है सुल्ताना जहान बोपाल की नवाव की बेगम ते हैं जब यूरोपियन लग अने कि ब्रिटिस इसन्नक चांपपोनी इसके अलसेसों को लेकर के जा रहे है उस टाइम पे इसने सा सरक्षन करके सांची के स्टूप को बचाया सांची का जो स्टूप है उसके च्यारों और च्यार दर्वाजे हैं जिसको तोरण द्वार बोला जाता है एक अर्ध वर्ताकार गुम्मध है इस स्टूप को हम पीला कह सते हैं इस स्टूप के अंदर मात्माबुध के आवसेस उनकी हड्यां उनकी बसंदांत पादु काएं यह वहां पे रखी हुए एसे ही अमरावति सुरी और एजनता के गुफाईं गुफा है परवत को काट करके बनाई हुई है उसके अंदर सारी जो चित्रकार्य है वो महात्मा बुध को समर्पी करें और उसके आगे हम पड़ेंगे बेटा जैंद्रम जैंद्रम के 24 वे तिर्थ कर विया है कौन? जैंद्रम को ज्यादा पर्चारिक क्या था इसके बस्पन का नाम बर्दमांग था जैंद्रम के अंदर सन्यासी होते थे यहने कि पर्चारक होते थे उनको निर्गरंथ का जाता है निर्गरंथ बिना गरंथियों के बिना गरंथियों के बिना रुकावट के बिना रोक तोक के बिना बंधन के सकते हैं उनको सन्यासी बोला जाता था जैंद्रम जैंद्रम यह तीन रतन है को ज्यादा विसेस माना गया है त्री रतन उसमें त्री पिटक थे इसमें त्री रतन त्री रतन में आता है विजा जैंद्रम जैंसे जैसे परक्यार आगे इसका बढ़ता गया है लोगों ने दिरे दिरे करके इसका अनोकरण करना छोड़ दिया क्यों छोड़ दिया इसका पतन का कारण भी मैं आपको बता हूं बढ़ उससे पहले इसका विबाजन सुनिया जैंद्रम दो भागों में बढ़ गया है एक से तामबर और गेसरा दिग अमबर स्वेत अमबर साफेद वस्परदारन करता है दिग अमबर दिख है जिसका सुचर आप इंदी में पढ़ेंगे तो आप इसका संदी विचे भी करेंगे दिख पलस अमबर दिख में दिसा है जिसके अमबर दिसा है जिसके अमबर अमबर में कपड़ एट में ये नंगे रहते हैं जिसको नागा बाबाब होता है ये दिग अमबर होता है ये जैन दरख काफी पट्यार करतार इसका नहीं हो पाये था इसमें बहुत सारी कम्या थे सबसे पहले तो ये थी कि इनका जो नेम था वो काफी कठोर था किसी भी जीव को नुक्षान नहीं पहुँचाना ये बात तो ठीक है बट उसके साथ को हमारी सांस के साथ कुछ जीवानों हमारी बोडी में अंदर चला जाता है जो हवा में होते हैं उनकी भी रोगठाम करने के लिए मुह पे कपड़ा बादना होता था पाओं के नीचे कोई जीव ना आ जाए ना मर जाए इसलिए लंगे पाओं चलना होता था इनी समय समस्याओं के कार लोग इसका अनुक्रण ने कर पाए और ज्यादा लोग इसके साथ हैं जुड़ भी नहीं पाओं यह जैन ध्रम की कुछ कम्या थी और जैसे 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 जैन ध्रम परचार परशार की प्रकिरिया पे आप आगे बढ़ा इसमें लोगों का हिंदू द्रम के हैं हिंदू द्रम के सखावना किसमे की कब की कैसे की इसके बारे में किसी के पास कोई चर्चा नहीं है क्योंकि यह सिर्चिफ पुराना ध्रम हमारे साथ जुड़ा हूँ है बट वो ध्रम जैन ध्रम क्यों आगए था उसका आने का कार्ण भी यही था के बारे में चर्चा नहीं कर रहा है अब हम क्यार हिंदु धन के बारे में चर्चा करना है हिंदु धन के अंदर च्यार वेद है च्छे वेदांग है आठ पुरान है और इसमें मंदिर की संद्चना मंदिर स्थापत्ते के लिए एक ग्रव ग्रह होता है इस ग्रव ग्रह में पगवान की देवी देवता की पुजी जाने वाले मूर्ती रखी जाती है इस ग्रव ग्रह के चरत्रव चोक और कमरा होता है उसके उपर एक चोटी बनाई जाती है जो उसको सिखर बोला जाता है हिंदु धरम के मंदिर में ये इसकी विशेष्टा पाई जाती है हिंदु धरम में सेव और व्यष्णु इनका अनुपरण के लगता है सिव की पूजा करने वाले सेव और विश्णु की पूजा करने वाले व्यष्णु कहला जाता है हमारे समाज में या हिंदु धरम में आगे कहें कि हमारे भारतिये कला करती है अब हम कला पे चलते हैं जो स्थापत्य कला सहली है उसमें गांधार कला सहली है गांधार कला सहली क्या है गांधार ये वह गांधार है जहां से गांधारी आई है यानि कि मद्देश याज़ तो वहाँ पे युनान गी उसी छेतर में पढ़ता है तो गांधार कला सहले जिसके अंदर बारतिय और युनान की दोनों सहलियों को मिला करके दोनों डीजाइनों को दोनों तरह की बावन बनाने की कला को मिला करके उसको एक नई सहले विक्षित की गई है जिसको गांधार कला सहले बोल जाते है एक मत्रा कला सहले का उद्वम के अंदर माथुरा बुआ इसमें लाल बन्वा पत्थर से महात्मा बुद्ध बहुत द्रम की चैन द्रम की या हिंदु देवी देवतों की मूर्ती बनाई गई है यह उसी कला मत्रा कला सहले में विक्षित की गई है इस ओके और चेप्टर हैस बिन फिनिस्ट